करते हैं वह वी साम को चैनल के साल तो चलिए हम लोग सांड के स्प्नैक्स में चाई के साथ कहानी के लिए कुछ अच्छा सा क्रिस्पी करें ये तो फिर आप लोग इसके अलावा और कुछ भी टेस्ट करना नहीं चाहेंगे तो चलिए फिर हम लोग सुरू करते हैं और हाँ वीडियो के अंत में फ्यूजन ओफ टेस्ट की चिन को सब्सक्राइब लाइक और अपने फैमिली और फ्रेंट्स के साथ सेयर करना मत भूलिएगा तो आज में इसको बनाने के लिए मैं ये म मुटा वाला बॉयल्ड हाफ के टोड़ी के लगवाग मूडल्स ली हूँ और अब इसमें मैं ये वन स्पून पावल और साथ में ही हाफ स्पून रेड चिली पॉडर साथ में थोरा से नमक तो मैं यहां पे हाफ स्पून से भी कम नमक मिला रही हूँ आपनों चाहे तो पानी नहीं देंगे पानी देंगे से यह स्टिकी हो जाएगा तो हमें स्टिकी नहीं बिल्कुल ऐसे ही अलग-अलग नूडल्स चाहे और चलिए इसे फ्राइ करते हैं तो फ्राइ करनी के लिए मैं कड़ाई में रिफाइंड ओल ली हूँ और जब तेल गरम हो जाए तब पूरा-थोरा करते हुए नूडल्स इसमें डिप करते जाएंगे तो एक बार में आप लोग ज्यादा नूडल्स मत दीजिएगा नहीं तो यह आपस में सट जाएगा और फिर इसे हम लोग चलाते हुए हलका ब्राउन होने तक फ्राइ कर लेंगे तो यह दिखें यह फ्राइ हो चुका है और अब इसे हम लोग स्टाइट कर लेते हैं और ऐसे ही बाकी बचे हुए सारे नूडल्स फ्राइ कर लेंगे और फिर इसको सर्फ करते समय हम लोग इस पे थोरा सा चात मसाला और थोरा सा ब्लैक पेपर पॉटर स्प्रिंकल कर दें तक भागे और पिर इसे हम लोग घर्मा घरम चाय के साथ करेंगे और थोरा एक्स्टा टेस्ट के लिए लोग इसे चिली सॉस या फिर टमैटो सॉस के साथ सर्फ कर सकते हैं सो फ्रेंड्स यह हमारा कुर कुरे नूडल्स का रेसिपी आपको कैसा लगां हमें कमेंड करके ज